स्वागत है आपका इंग्लिश literature CASTLE चैनल पे। आज हम कुछ mcqs जो हैं सॉल्व्ड mcqs उसको डिस्कस करेंगे। रैंडम है ये, वैसे novel के ऊपर ही बेस्ड है। स्टार्टिंग विथ नोवेला, ये एक इटालियन टर्म है। novel जो है वहाँ कहाँ से स्टार्ट होते हैं, मिडीवल पीरियड से। बोकाचियो जो है उनकी स्टोरीज लव पे रही हैं। डेकामेरॉन ये भी बोकाचियो का लिखा हुआ है। किसने novel को पॉकेट थिएटर कहा था? काफ़ी इंपॉर्टेंट बात। आंसर है ए, आप देख सकते हैं हाईलाइटेड आंसर है। मेरेडिथ का तो कहना है कि ये समरी है एक एक्चुअल लाइफ की, देखा जाए तो गलत नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Comic epic in prose, Fielding ने एक novel को कैसे डिस्क्राइब किया था। काफ़ी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। बिल्कुल रिजिड नहीं होता novel का फ्रेमवर्क, गलत नहीं है। अनफॉर्चुनेट ट्रैवलर ये किसने लिखा था? डॉन कियोटे, बहुत ही बढ़िया वर्क है, बेस्ट सेलर रहा है पूरी दुनिया में। ये आपको बता दूं मैं, डॉन कियोटे बहुत ज़्यादा जो है फेमस रहा ये वर्क, बेस्ट सेलिंग बुक्स में से आता है डॉन कियोटे। ज़रूर पढ़िएगा अगर आपने नहीं देखा इसका, बहुत ही मज़ेदार वर्क है, कॉमेडी से भरपूर। डिकन्स के वर्क तो वैसे ही एक अपने आप में एक एजुकेशन को निगलेक्ट करते हुए और जो प्रेजेंट करते हैं। ब्लीक हाउस एक फेमस वर्क है। द जंगल, ये हम वर्क पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि इस वर्क ने कैसे पूरी सरकार को हिला दिया। ये कुछ ऐसे वर्क्स होते हैं जो मतलब इतना ज़्यादा बदलाव ला सकते हैं समाज में, किताबें, ये उसका एक प्राइम एग्जाम्पल है। ये भी अंकल टॉम्स कैबिन, ये एंटी स्लेवरी novel है और कमाल का ये वर्क है, लोगों को हिला दिया। आज भी स्कूलों में तक इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है ताकि लोग बचपन से ही सीखें कि क्या हिस्ट्री रही है अमेरिका की और किस दौर से गुज़र के अमेरिका इतना ऊंचा पहुंच पाया। कई सारे उतार चढ़ाव होते हैं, सेक्रीफाइसेस होते हैं, जिसकी वजह से एक फैनी बर्नी, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, कई बार एग्जाम्स में आ चुका है। बड़े लेवल के से लेके छोटे लेवल सभी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये पूछ जाते हैं।
ये सब वर्क नाइनटीन सेंचुरी और से जुड़े हुए वर्क्स हैं, जिनका खास इफ़ेक्ट रहा है सोसाइटी के ऊपर। वदरिंग हाइट्स के बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। वॉल्टर स्कॉट, जितना कहें उतना काम ट्रिस्टम शैंडी, ये भी एक खास वर्क है। जी हाँ चार्ल्स डिकन्स के अंदर जो कॉम्प्लेक्सिटी उन्होंने लेके आए वर्क के अंदर, और थैकरे भी, लेकिन डिकन्स कहीं ज़्यादा सुपीरियर रहे। मिल ऑन द फ्लॉस बहुत ही कमाल का वर्क है। इसके अंदर जो लॉ का डिस्कशन है, बहुत ही बढ़िया है। ये जो सीन इसके अंदर एक है, मार्केट सीन, बहुत ही फ़ेमस है। ज़रूर आप देखिए। स्ट्रीम ऑफ़ कॉन्शियसनेस अपने आप में ही एक टेक्निक ऐसी आई थी, इसको यूलिसिस ने बहुत आराम से एक्सप्लोर किया। और बिल्कुल जो एंड में इसका जो पैराफ्रेज चलता है, बहुत ही ज़्यादा डीप उसके अंदर आप खो जाएँगे, आपने पढ़ा होगा ज़रूर। बहुत ही डिस्कस वेसेक्स जो है, जिसको हम कहते हैं कि मालगुडी डेज़ जैसे हमारे लिए था, वैसे ही मालगुडी समझ सकते हैं आप ब्रिटिश का ये वेसेक्स शेयर को टॉमस हार्डी ने एक्सप्लोर किया। और बहुत ही एक सटल तरीके से अगर कोई वर्क को आपको पढ़ना हो कि कैसे तोड़ा जाता है एक novel को, उस ज़माने में आराम से लोग पढ़ना पसंद करते थे। पॉलिटिकल novel में चार्ल्स किंग्सली ये कुछ आगे लेके आए। मॉडर्न जो डिटेक्टिव novel है, बहुत ही ख़ास, और यही कारण है कि आज तो हम डिटेक्टिव novel को इतना पसंद किया जाता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, और सीरीज़ आने लग गई हैं आजकल। ये कुछ खास चीज़ें मतलब आपको पता चलेगा किस बेस के ऊपर ये सब आई हैं, जो आज हम इतनी कमाल की जो हम वर्क्स को हम देख पा रहे हैं, उसके पीछे की जो स्टोरी है, इन सब वर्क्स के अंदर वो कहीं ना कहीं छुपी हुई है। पैमेला हो, ऑलिवर गोल्ड स्मिथ का यो, या फिर निकोलस, ये novel विद अ पर्पस। जी हाँ, ये बहुत ख़ास बात है कि इन ये सब novel जो हैं हार्डी के लिखे हुए, डिकन्स के लिखे हुए, सॉरी, ब्लीक हाउस और Oliver Twist, novel with a purpose मान जाते हैं। हर के अंदर आपको कुछ ना कुछ मैसेज मिलेगा, एक संदेश आपको मिलेगा, एक बेस है, और बहुत ही कमाल के तरीके से ये सारे वर्क इतने लेजेंडरी हैं, किसी को भी आप पढ़ें तो आप बिल्कुल खो जाएँगे इन वर्क्स के अंदर। मैसेज देते हुए और बहुत फेमस हैं और हर बार पूछे जाते हैं, चाहे वो सैमुअल रिचर्डसन का वर्क हो या फिर आर्नोल्ड का वर्क हो, एक ही से बढ़कर एक ये वर्क्स हैं जिन्होंने अपने आप में एक जगह बनाई और हमको बताया कि क्यों ये इतना वर्क इम्पोर्टेंट है।
लॉर्ड ऑफ the flies ने तो एक अलग ही डिस्कशन चालू कर दिया था और जो पोस्ट कॉलोनियल एरिया के बारे में डिस्कस किया, जो कॉलोनियलिज्म के बारे में इसमें डिस्कशन है, और जोसेफ कॉनरेड ने आगे और एच जी वेल्स ने साइंस फिक्शन को जिस ऊंचाई पे पहुंचाया, गॉसवर्दी ने रियलिस्टिक novel को पहुंचाया। फिर फ्रॉडन थ्योरीज और इडिपस कॉम्प्लेक्स के बारे में जो डी एच लॉरेंस ने डिबेट चालू करी, वो अपने आप में ग्राहम ग्रीन इनके वर्क्स जो सेंसेशन पैदा करते हैं। फिर और मॉडर्निज्म पे हम जब आए तो फिर किंग्सले एमिस ने लॉर्ड जिम लिखा जब, लकी जिम सॉरी, वो एक अलग ही जॉनर की तरफ, एंटी इंटेलेक्चुअल सेंस जब मूवमेंट एक हाँ, इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आप चेक कर सकते हैं। फिर फेमिनिज्म अप्रोच है तो उसके अंदर आयरिस मॉडॉक हुए, मार्गरेट ड्रेबल हुए, और फिर फाइनली डॉरिस लेसिंग को जाके जब इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया। मार्गरेट ड्रेबल तो एडिटर रह चुकी हैं ऑक्सफोर्ड कंपेनियन की, तो ये बहुत ही कमाल की बात थी जब इनको इतना बड़ा रिकग्निशन मिला। तो ये थे आज के सॉल्व्ड mcqs। I am sure ये जो पुरानी एक प्रॉब्लम आ रही थी कि हम क्लैरिटी नहीं आ पाई, अब की बार मैंने कोशिश करी है कि वीडियो को क्लियर बनाया जाए ताकि आप क्वेश्चन को पढ़ सकें। आज के लिए इतना ही। Thanks for listening.